Hello friends, myself Dr.SGoswami and I welcome you on my YouTube channel Dr.SGoswami's English classes. दोस्तों उसी सीरीज को हम आगे बढ़ाएंगे आज भी, जो हम बात कर रहे हैं major authors and their works. जो मेजर राइटर रहे हैं, राइटर्स रहे हैं ENGLISH LITERATURE में, उनकी हम बात करेंगे, उनके ऊपर आज हमारा ये डिस्कशन चलने वाला है। तो दोस्तों ये जैसे कि मैंने आपको कल भी बताया था और उसी तरह से आज भी आपको वही चीज़ कराई जाएगी और कुछ, लेकिन जो राइटर्स हैं वो अलग होंगे, तो उनको हम स्टार्ट करते हैं देर ना करते हुए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के मेजर राइटर्स जो मैं आज आपको कराने वाला हूं। तो आज के मेजर राइटर्स की हम बात करते हैं और सबसे पहले जो मैं आज आपको बताने वाला हूं दोस्तों वो है जीबी शाह। जीबी शाह जिनका पूरा नाम है जॉर्ज बर्नार्ड शाह। इनके मेजर वर्क्स की हम बात करेंगे जीबी शाह के। जीबी शाह के मेजर वर्क्स की बात करें दोस्तों तो जी, जीबी शाह का जब नाम आता है तो हमारे बीच में एक नाम आता है आर्म्स एंड द मैन का। आर्म्स एंड द मैन जो कि इनका बहुत ही एक बहुत एंटी रोमांटिक प्ले इनका माना जाता है। और दूसरी बात जो ये जीबी शाह है, जॉर्ज बर्नार्ड शाह, जीबी शाह यानी कि जॉर्ज बर्नार्ड शाह की अगर जो हम बात करें दोस्तों तो जीबी शाह को इनके एंटी रोमांटिक प्लेस के लिए जाना जाता है। ये स्पेशल क्वेश्चन है, ध्यान रख लेना कि इनकी anti romantic comedies, anti romantic plays के लिए जीबी शाह को जाना जाता है। अब इसमें हम बात करें इनके वर्क्स की बात करते हैं जीबी शाह के, तो इसमें सबसे पहले हम नाम लेंगे कैंडिडा का, जो कि most famous, one of the most famous plays में से है जीबी शाह के। इसके बाद आर्म्स एंड द मैन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Widowers houses, man and superman, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं उनकी हम बात कर रहे हैं। Mrs Warren's profession, Caesar and Cleopatra, Major Barbara, the Dark Lady of the Sonnets, the Man of Destiny, Love Among Artists. दोस्तों ये इनके मोस्ट स्पेसिफिक वर्क्स हैं, इनको आपको एग्जाम के लिए देख के जाना है। कौन-कौन से वर्क्स हैं जीबी शाह की अगर जो हम बात करें, Candida, Arms and the Man, Widowers Houses, Man and Superman, Mrs Warren's Profession, Caesar and Cleopatra, Major Barbara, the Dark Lady of the Sonnets, the Man of Destiny, Love Among Artist. और एक चीज आप एग्जाम्स को अगर जो देखेंगे, किसी भी स्टेट के एग्जाम को उठाकर आप देख लेना, ये जो इनके दो प्ले हैं कैंडिडा, इनसे इंटरनल क्वेश्चन यानी कि अंदर से भी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो दोस्तों इनको थोड़ा सा मैं समझा देता हूं आपको क्योंकि बहुत जरूरी है और एग्जाम में क्वेश्चंस आए हुए हैं इनसे, तो इस वजह से इन पर डिस्कस हम कर लेते हैं। तो कैंडिडा जो ये प्ले है, कैंडिडा प्ले जीबी शाह का लिखा हुआ है। कैंडिडा का मतलब यहां पर पूछा गया एग्जाम में, कैंडिडा का मतलब क्या होता है दोस्तों? कैंडिडा इसकी हीरोइन है इस प्ले की, और कैंडिडा का वैसे मतलब होता है एक फ्रैंक लेडी, एक फ्रैंक लेडी होना वो मतलब उसको कैंडिडा कहा जाता है। और यहाँ की जो हीरोइन है इस प्ले में वो मोरल की वाइफ है कैंडिडा, लेकिन यूजिन मार्चबैंक्स की जो है वो बिलव्ड है। यूजिन मार्चबैंक्स उसको मतलब जो है ना उसकी प्रेमिका है। वो कहते हैं ना कि तू प्यार है किसी और का, तुझे चाहता कोई और है, वही गाना यहाँ पर फिट होता है इनके लिए कि जो कैंडिडा है, कैंडिडा पत्नी किसकी है? मॉरल की पत्नी है, लेकिन वो यूजिन मार्चबैंक्स जिसको पाल पोसकर इन्होंने इतना बड़ा किया, जो 18 वर्ष का हो गया, और वो यूजिन मार्चबैंक्स अब किससे प्यार करने लगा है? कैंडिडा से प्यार करने लगा है। इसके इर्द गिर्द ही ये कहानी घूमती है। और वो जो यूजिन मार्चबैंक्स है वो पोएटिक स्वभाव का है, तो वो कैंडिडा के लिए बहुत सारी बातें कहता है। और वो जब देखता है कि कैंडिडा काम करती है, घर में इतना सारा इतनी मेहनत करती है, तो वो मॉरल यानी कि कैंडिडा के पति से कहता है कि तुम इससे काम कराते हो, मतलब मिट्टी का तेल वाला लैंप यूज कराते हो। वो कैंडिडा के लिए बात कहता है कि अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं तो कैंडिडा को सितारों की दुनिया में ले गया होता, ऐसी दुनिया में और जहां पर जो सितारे हैं वो रोशनी का काम करते और उसको पैराफिन ऑयल भरने की जरूरत ना होती लैंप में। और इसके अलावा जो फर्श है वो बारिश से भी धुल जाता और जो सूखता वो हवा से सूख जाता। ऐसी जगह पर मैं उसको ले गया होता, उसको कोई भी काम करने की आवश्यकता वहां पर नहीं होती। ऐसी बात यूजिन मार्चबैंक्स इस प्ले में, कैंडिडा प्ले में कहता है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात है, ये एक क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि जीबी शाह की एक हीरोइन है, उसको सेंटीमेंटल प्रोस्टिट्यूट का दर्जा दिया गया है। ध्यान रखना क्या दर्जा दिया गया है, सेंटीमेंटल प्रोस्टिट्यूट। अब दोस्तों ये सेंटीमेंटल प्रोस्टिट्यूट क्या होता है? प्रोस्टिट्यूट तो आपने सुना होगा, a bad character woman is called prostitute, but what is sentimental prostitute? Sentimental prostitute क्या होता है, किसको सेंटीमेंटल प्रोस्टिट्यूट कहा जाता है? जब इंसान विचारों से ग्रसित हो जाता है, बुरे विचारों से भर जाता है, वो सेंटीमेंटल हो जाता है। और कैंडिडा ऐसे ही कैरेक्टर के रूप में यहां पर दिखाई जाती है। कैंडिडा को इस तरह से ही रिप्रेजेंट किया जाता है, जबकि मॉरल, कैंडिडा का जो पति है वो उससे बहुत प्यार करता है, बहुत प्यार करता है, लेकिन इतना प्यार करने के बावजूद भी वो यूजिन मार्चबैंक्स की तरफ सोच रही है। तो this is called sentimentalism of prostitution. So यही चीज है, that's why the critic calls, uh, Candida as sentimental prostitute. अब और बाद में भी आप देखेंगे कि बाद में क्या होता है कि जब यूजिन मार्चबैंक्स मॉरल से कहता है कि कैंडिडा तुम्हारे लायक नहीं है, तो मॉरल पूछता है कि कौन है फिर कैंडिडा के लायक, तो वो यूजिन मार्चबैंक्स कहता है मैं हूं। तो दोनों आपस में बहस करने लगते हैं। इसी बीच में कैंडिडा पहुंच जाती है वहां पर, और जब कैंडिडा वहां पर पहुंचती है तो कैंडिडा पूछती है कि भाई तुम मेरे बारे में इस तरह से डिस्कशन क्यों कर रहे हो, क्यों आर्ग्यूमेंट कर रहे हो मेरे, मुझे लेकर, और मैं कोई चीज तो हूं नहीं। लेकिन कैंडिडा यहां पर एक ऐसा जवाब देता देती है जिसकी वजह से उसको हम सेंटीमेंटल प्रोस्टिट्यूट का दर्जा दे सकते हैं। वो ये कहती कि तुम में से जो सबसे ज्यादा कमजोर होगा ना, मैं उसी के साथ रहूंगी। बल्कि कहना क्या चाहिए था कैंडिडा को, कैंडिडा को यह कहना चाहिए था मेरा पति मॉरल मुझसे बहुत प्यार करता है तो मैं उसी के साथ रहूंगी। लेकिन उसने ये नहीं कहा, उसने ये कहा कि यूजिन मार्चबैंक्स जो है वो उसने बहुत ज़्यादा परेशानियां देखी हैं, वो परिवार से बिछड़ कर रहा है, एक ऑर्फन के रूप में रहा है, वो दुख और दर्द को झेल सकता है, उसके अंदर ताकत है, हिम्मत है। लेकिन मॉरल जो है, मॉरल के लिए मैं सब कुछ रही हूँ, मॉरल के लिए मैं उसकी मदर के रूप में रही हूँ, मैं उसकी अच्छी फ्रेंड के रूप में रही हूँ, मैं उसकी पत्नी के रूप में रही हूँ। और वो हद तो तब हो जाती है जब वो ये कहती है कि मैं एज ए सिस्टर भी उसके साथ, मतलब वो मुझे हर रूप में देखता है, फ्रेंड के रूप में, सिस्टर के रूप में, मदर के रूप में, हर रूप में देखता है। तो व्हाट इज दिस, क्या है ये जो ये कैंडिडा की सोच है दोस्तों। कैंडिडा इस तरह से बताती है और at last she declares Morel as a weak character man. और ये ध्यान रखना, कैंडिडा किसको वीक कैरेक्टर मैन के रूप में घोषित करती है, तो अपने पति हस-, जो मॉरल है उसको वीक कैरेक्टर के रूप में कैंडिडा यहां पर डिक्लेयर करती है इस प्ले में।
तो इस तरह से जो बेचारा यूजिन मार्शबैंक्स है, उसके जो अरमान होते हैं वो बिल्कुल धूमिल हो जाते हैं। वो कहते हैं ना दिल के अरमान आंसुओं में बह गए, तो वही सिचुएशन उसके साथ होती है जो यूजिन मार्क्स मार्चबैंक्स होता है। तो ऐसा उनके साथ हुआ। दोस्तों ये मैंने बहुत ब्रीफ में, बहुत नटशेल हम कह सकते हैं, उसमें आपको कैंडिडा के बारे में बताया। इसमें अब कैरेक्टर्स की बात हम करें तो बर्गेस का पूछ लिया जाता है कि बर्गेस कौन है। दोस्तों बर्गेस कैंडिडा के फादर हैं, मॉरल के फादर इन लॉ हैं। इन दोनों के बारे में थोड़ा सा बता दूं कि मॉरल की बनती नहीं थी बर्गेस से, बिल्कुल बात नहीं बनती थी मॉरल की बर्गेस से। क्यों नहीं बनती थी? क्योंकि बर्गेस क्या करते थे, बर्गेस फैक्ट्री में, अपनी फैक्ट्री थी उनकी, उस फैक्ट्री में लेडीज से काम करवाते थे, वीमेन से काम कराते थे और उनसे एक्स्ट्रा वर्क भी लेते थे और पगार उनको ना के बराबर दी जाती थी। और ये चीज़ मॉरल को पसंद नहीं थी। जब मॉरल की पार्टनरशिप थी बर्गेस के साथ, तो मॉरल ने मना किया था कि बर्गेस से कि ये काम मतलब मत करा करो और स्त्रियों से काम मत कराया करो। तो जब कैंडिडा जो बाहर गई हुई थी और कैंडिडा के आने की खबर मॉरल को मिलती है कि मॉरल वो कैंडिडा आ रही है और उसको कहा जाता है कि वो स्टेशन समय पर पहुंच जाए, लेकिन इसी बीच में घर में बर्गेस आ जाता है। बर्गेस को देखकर मॉरल गुस्सा तो होता है, लेकिन बर्गेस क्या करते हैं, बर्गेस ये कहते हैं कि मॉरल से कि अब उन्होंने पुरानी जितनी भी आदतें हैं वो बदल दी हैं, अब वो ओवर टाइम मजदूरों से नहीं कराते हैं और उनको पगार भी समय पर देते हैं और स्त्रियों को काम पर उन्होंने नहीं रखा है। तो ये बात सुनकर मॉरल खुश हो जाता है और आपस में इन दोनों की बातें चलती रहती हैं। इतनी बातें चलती रहती हैं कि मॉरल जो है अपनी पत्नी कैंडिडा को लाना भूल जाता है। और जब मॉरल अपनी पत्नी कैंडिडा को लाना भूल जाता है तो वो आग बबूला होकर कैंडिडा घर पर आती है। और जब वो मॉरल के पास आती है, बड़े क्रोध रूप में मॉरल के पास आती है, तो उस समय उसके साथ एक और व्यक्ति होता है दोस्तों, वो है यूजिन मार्चबैंक्स, जिसकी हम बात कर रहे थे अभी, कि जो कैंडिडा से प्यार करने लगता है। अब एक बात ये होती है, मतलब ये मैंने आपको बीच की भी बताई थी कि किस प्रकार से वो यूजिन मार्चबैंक्स अपनी बात कहता है, इमेजिनेशन करता है कैंडिडा को लेकर। और एक दिन ऐसा आता है जब मॉरल को उपदेश देने जाना होता है तो मॉरल जो है वो यूजिन मार्चबैंक्स को कैंडिडा की जिम्मेदारी देकर जाता है कि तुम कैंडिडा की देखभाल रखना। तो जो ये है यूजिन मार्चबैंक्स, उस समय यूजिन मार्चबैंक्स क्या कहता है, यूजिन मार्चबैंक्स मॉरल से कहता है कि इस चीज की तुम चिंता ना करो, बिल्कुल भी चिंता ना करो, मैं कैंडिडा की अच्छी प्रकार से देखभाल कर लूंगा। अब मॉरल चला जाता है। इसी बीच में यूजिन मार्चबैंक्स जो है वो कैंडिडा के पास आकर बैठ जाता है, बल्कि ये कह लीजिए कि उसकी लैप में लेट जाता है। और उस समय कैंडिडा जो है थोड़ी सी फिजिकल हो जाती है मॉरल को लेकर, और सॉरी यूजिन मार्चबैंक्स को लेकर वो उसको टच करने लगती है। और जब वो टच करने लगती है तो यूजिन मार्चबैंक्स वहां से उठता है और इसी बीच में जो है मॉरल आता है और मॉरल पूछता है यूजिन मार्चबैंक्स के कि क्या तुमने मेरी पत्नी का ध्यान रखा? तो वो ये कहता है कि श्रीमान बिल्कुल अच्छी तरह से रखा, श्रीमान मैं तो स्वर्ग के दरवाजे में प्रवेश करने ही वाला था।
श्रीमान मैं तो स्वर्ग के दरवाजे में प्रवेश करने वाला ही था, लेकिन जिस दरवाजे को मैं स्वर्ग का दरवाजा समझ रहा था वो वास्तव में नर्क का दरवाजा था। तो ये पोएटिक बातें जो है यूजिन मार्चबैंक्स करता है। मॉरल को कुछ पल्ले नहीं पड़ता कि ये क्या कह रहा है, और हकीकत में वो किस चीज़ को कह रहा था, वो ये कह रहा था कि मैं तो जो है स्वर्ग के दरवाजे में प्रवेश करने का मतलब मैं तो प्रेम की एक एक्सिस पर पहुंच रहा था, लेकिन उसी बीच में कैंडिडा फिजिकल हो जाती है। तो कहने का मतलब वो उससे स्पिरिचुअल लव करता है बहुत ज़्यादा। यूजिन मार्चबैंक्स जो है वो ये नहीं चाहता कि कैंडिडा इतनी जल्दी उसके साथ क्लोज हो जाए। तो वो सारी बात थी कैंडिडा और मॉरल को लेकर। तो इस तरह से मैंने आपको इसके बारे में बताया। दोस्तों इससे क्वेश्चन मॉरल के बारे में पूछ लिया जाता है कि मॉरल कौन है। मॉरल कैंडिडा का हस्बैंड है। बर्गेस कौन है? बर्गेस कैंडिडा के फादर हैं। इसके अलावा यूजिन मार्चबैंक्स कौन है? यूजिन मार्चबैंक्स जो है कैंडिडा का लवर है और कैंडिडा को पसंद करता है। और दूसरी बात, यूजिन मार्चबैंक्स एक पोइट के रूप में भी है। और इसके अलावा इसमें प्रोसरपाइन का कैरेक्टर है जो मॉरल की टाइपिस्ट है, लेक्सी मॉरल का क्यूरेट जो है। तो अलग-अलग <clears throat> कैरेक्टर है, लेकिन इनके बारे में ज़्यादा पूछा जाता है जो मैंने आपको बताए हैं। तो इस तरह से इनको आपको तैयार कर लेना है। अब बात हम करते हैं आर्म्स एंड द मैन। ये स्टोरी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे अधिकतर क्वेश्चन आ जाते हैं आर्म्स एंड द मैन की हथियार और आदमी की हम बात करते हैं। दोस्तों ये कहानी है रैना की, और जैसे कि मैंने आपको बताया कि एंटी रोमांटिक कॉमेडीज और एंटी रोमांटिक प्लेज लिखते थे कौन? G B Shaw, whether we are talking about Candida, Arms and the Man, Widowers Houses. तो एंटी रोमांस हमें देखने को मिलता है इनके वर्क्स में। अब आर्म्स एंड द मैन में क्या होता है, आर्म्स एंड द मैन की हीरोइन है रैना। रैना जो कि एक यंग गर्ल है और एक ऐसी गर्ल जो कल्पनाओं की दुनिया में रहना पसंद करती है और कल्पनाओं के साथ साथ उसको प्रकृति बहुत अच्छी लगती है, किताबों की दुनिया उसे बहुत पसंद है और किताबों में भी फिक्शंस पढ़ना रैना की बहुत पसंद है। प्रीशियस मतलब एक सोच है रैना की कि मतलब किताबों में खो जाना, ऐसी रैना होती है। तो रैना जो है वो एक ऐसे परिवार की लड़की है जिसको हम एरिस्टोक्रेटिक फैमिली की लड़की कह सकते हैं, उच्च परिवार की लड़की। अब उसका पता कैसे लगता है हमें दोस्तों, ये जो रैना का जो कमरा है, जिस कमरे में रैना रहती है, रैना ऊपर बालकोनी की तरफ उसका रूम है, तो वहां पर वो रहती है। और वहां पर जो रैना का कमरे का डिस्क्रिप्शन होता है वो ये होता है कि एक बेड है, बेड के बराबर में मतलब सोफा सेट रखा हुआ है, एक ड्रेसिंग टेबल है और कर्टेन लगे हुए हैं, विंडोज हैं, बहुत ही सुंदर दृश्य है। और रैना का जो कम जो कमरा है वो बहुत बहुत ऐसा है, प्रीशियस है और उसमें ये कह सकते हैं कि बहुत कॉस्टली चीज़ों से बिल्कुल सुसज्जित है, वो एक तरह से पूरी तरह से वेल डेकोरेटेड है। अब लेकिन बात ये आती है कि रैना ने आज रात जो है गाउन पहना हुआ है। दोस्तों, वो जो गाउन रैना ने पहना हुआ है उस गाउन की कीमत कमरे के सारे फर्नीचर को मिलाकर भी कहीं ज्यादा है। तो अब आप सोच सकते हैं कि कैसी स्टाइलिश रैना होगी, कितना एरिस्टोक्रेटिक फैमिली की एक लड़की है रैना, कितने उच्च परिवार की लड़की है रैना। रैना जो कि कल्पनाओं की दुनिया में रहना पसंद करती है। रैना की मंगनी तय हो चुकी है और मंगनी किससे हुई है? रैना की मंगनी हुई है मेजर सर्जियस से। मेजर सर्जियस दोस्तों कौन है? मेजर सर्जियस रैना का मंगेतर है। और रैना, जैसे कि मैंने आपको बताया कि बुल्गारिया की ये कहानी है, तो रैना बुल्गारिया में रहती है। कहाँ रहती है रैना? बुल्गारिया में रहना रहती है, तो वहीं की ये कहानी है। और सर्जियस जो है बुल्गारियन आर्मी में मेजर के रूप में काम कर रहा है। मेजर पेटकॉफ रैना के फादर के बाद वो मेजर बना हुआ है, मेजर सर्जियस। और इस समय बुल्गारियन आर्मी और सर्बियन आर्मी का युद्ध छिड़ा हुआ है और सर्जियस उस युद्ध में गया हुआ है। सर्जियस बुल्गारियन आर्मी के युद्ध में वहां पर गया हुआ है। और रैना की मां का नाम मिसेस कैथेराइन है और रैना के जो फादर हैं मिस्टर पैटकॉफ हैं। घर में दो नौकर नौकरानी है, एक जो नौकर है उसका नाम है निकोला और नौकरानी का नाम है लूका। तो दोस्तों अब क्या होता है कि रैना को एक समाचार मिलता है, रैना को एक न्यूज़ मिलती है और वो न्यूज़ क्या मिलती है, रैना को ये सूचित किया जाता है कि वो अपने कमरे की जो खिड़कियां हैं, अपने कमरे की खिड़कियां हैं उनको प्रॉपरली बंद करके रखे, कमरे की खिड़कियों को बंद करके रखे। क्यों बंद करके रखे कमरे की खिड़कियों को? क्योंकि जो युद्ध है, युद्ध का नायक सर्जियस रहा है। रैना ये सुनकर बहुत खुश होती है कि युद्ध का नायक उसका मंगेतर सर्जियस रहा है और उसने सर्बियन आर्मी को हरा दिया है। अब लेकिन इसी बीच में एक भगोड़ा, जिसको फुगेटिव कहा गया है, एक भगोड़ा वो बुल्गारिया में एंटर कर चुका है। तो उससे बचने के लिए रैना से कहा जाता है कि कमरे की जो खिड़कियां हैं वो बंद रखे। रैना को क्या शौक था खिड़कियां खोल के वो जो सुंदर पहाड़ थे, बर्फ से ढके हुए पहाड़ और प्रकृति का सुंदर नज़ारा रैना निहारा करती थी। लेकिन अब उसे मना किया गया, उसकी माँ ने बिल्कुल साफ कह दी कि भाई ऐसे ऐसे अपना ढंग से सेफ्टी रखना। अब रैना क्या करती है, रैना थोड़ी आलसी भी है, रैना क्या करती है, वो उसको बोल्ट को लगाने जाती है लेकिन वो बोल्ट ढीला पड़ जाता है, तो रैना उन खिड़कियों को भेड़ देती है, लेकिन वो प्रॉपरली लॉक नहीं हो पाती जो खिड़की है। इसी बीच में रैना मेजर सर्जियस यानी कि अपने मंगेतर की जो तस्वीर है जो उसने रख रखी थी उसे दिल से लगाती है और उसको मेजर सर्जियस को अपना प्यार कहकर पुकारती है। दोस्तों इसी बीच में रैना की खिड़की से एक भगोड़ा जो भागा हुआ था वो अंदर प्रवेश कर जाता है।
अंदर प्रवेश कर जाता है। रैना उस चीज़ को लेकर चिल्लाती है। अब दोस्तों मैं थोड़ी सी सिचुएशन और बता दूं, इस बीच में रैना ने अपना जो नाइट गाउन पहना हुआ था उसको पुट ऑफ कर दिया था, उसको उतार दिया था। अब जो ब्लंट शैली है वो एंटर कर चुका है। अब ब्लंट शैली क्या करता है, जो ये भगोड़ा है दोस्तों इसका नाम ब्लंट शैली है। ब्लंट शैली रैना के पीछे अपनी बंदूक लगा देता है। रैना एकदम चिल्लाती है लेकिन उसका मुंह बंद कर लेता है जो ब्लंट शैली है, उसको रोक लेता है चिल्लाने से एक तरह से, लेकिन आहट होती है, लोगों को खबर तो होती है कि मतलब कोई ना कोई शायद आया है। तो इसी बीच में जो ब्लंट शैली है वो रैना के पास वहां पर होता है और उसको उसने बंदूक दिखाई होती है। अब रैना से वो डिमांड कर, डिमांड करता है कि वो उसे कुछ खाने के लिए दे, और जब वो बात करता है तो रैना कहती है मेरे पास खाने के देने के लिए कुछ भी नहीं है तुम्हारे लिए। लेकिन उसी बीच में ब्लंट शैली को एक चॉकलेट का डिब्बा वहां पर दिखाई पड़ता है, तो रैना से कहता है ये चॉकलेट का डिब्बा है तो सही तुम्हारे पास, तो मुझे इसी चॉकलेट के डिब्बे को दे दो। और रैना तभी उस चॉकलेट को उसको दे देती है और वो सारी की सारी चॉकलेट्स खा जाता है। इसी बीच में जो बंदूक उसने पलंग पर रख दी थी उस पर रैना अचानक से बैठ जाती है और वो चिल्ला पड़ती है। तब ब्लंट शैली के मुंह से निकलता है, तुम क्यों चिल्ला रही हो, इस बंदूक में जिसमें तुम कारतूस समझ रही हो इसमें कुछ भी नहीं है, इसमें कुछ भी नहीं है। और हम, मैं तो क्या करता हूं, जब मैं युद्ध पर जाता हूं और जब गोलियों की आवाज आती है तो मैं तो नीचे को झुक जाता हूं और अपनी जेब में से एक चॉकलेट निकालता हूं और खा जाता हूं। तो इस प्रकार से रैना उसकी अजीब सी बात सुनकर इंप्रेस सी हो जाती है, लेकिन ब्लंट शैली को अभी भी डर है, तो वो अपने टूल के रूप में अब क्या करता है, रैना का जो नाइट गाउन होता है वो उठा लेता है, उसको एक हथियार के रूप में यूज करता है, क्योंकि उसको पता था कि एक लड़की अपने कपड़ों के बिना बाहर नहीं जाएगी। तो वो सारी बातें होती हैं। इसी बीच में घर की नौकरानी लूका जो है, पहले तो वो आते हैं, सिपाही आते हैं, वो पूछते हैं रैना से कि कोई है तो नहीं बाहर, अंदर बाहर से ही, तो रैना मना कर देती है कोई भी नहीं है। लेकिन बीइंग अ गर्ल, एक लड़की होने के नाते लूका को भेजा जाता है। लूका अंदर जाती है, लूका घर की मतलब उसके कमरे की तलाशी के लिए उसको लूका को भेजा जाता है देखने के लिए। अब उसी बीच में जो रैना है ब्लंट शैली को पर्दे के पीछे छुपा देती है। ब्लंट शैली पर्दे के पीछे छुपा हुआ है और जो रैना है वो वहीं पर है, और लूका उसके पैरों के निशान देख लेती है, नीचे पैरों की तरफ देख लेती है, उसको पता कि कोई है, लेकिन लूका इसे एक अपॉर्चुनिटी के रूप में लेती है और वो सोचती है कि मैं आगे चलकर कोई ना कोई चीज रैना से इसके बदले में मांग लूंगी। तो वो ये बात सोचकर इस बात को टाल देती है और मना कर देती कि कोई भी यहां पर नहीं है। दोस्तों इसी बीच में क्या होता है, यहां पर जो ब्लंट शैली है वो सर्जियस की तस्वीर देख लेता है रैना के कमरे में और वो ये कहता है कि ये कायर यहां पर क्या कर रहा है। तो रैना कहती है तुम इन्हें कायर कह रहे हो, ये तो युद्ध के हीरो रहे हैं और हम, हमने तो युद्ध जीता है। तो वो ये कहता है कि इस, ये जो युद्ध है ये गलत रणनीति से जीता गया है, गलत तरीके से जीता गया है, ये युद्ध सही नहीं है जीतना, और ये तो एक बेकार इंसान है, ये तो जो है युद्ध के नियमों के विपरीत जाकर लड़ने वाला व्यक्ति है। तो वो रैना जो है यहाँ पर थोड़ी सी मतलब सोचने की हालात में हो जाती कि वो क्या मतलब ऐसी स्टेट में हो जाती कि वो कुछ सोच भी नहीं पाती कि ये क्या कह रहा है। लेकिन इसी बीच में जब वो पूरी रात उसके पास रहता है, रैना के पास रहता, तो रैना कहीं ना कहीं उससे प्यार करने लगी थी, रैना कहीं ना कहीं उससे इंप्रेस हो गई थी। तभी तो वो अपनी माँ कैथरीन को सारी बातें बताती है और वो ब्लेंडशेली को सेफ एंड साउंड छोड़ने के लिए अपनी माँ से रिक्वेस्ट करती है। तो माँ रैना की बात को मान जाती है जो कैथरीन होती है, और वो रैना को मेजर पेटकॉफ का जो कोट होता है वो देती है, लॉन्ग कोट, और उस कोट को ब्लेंडशेली को पहना देती है वो, ताकि ब्लेंडशेली को कोई पहचान ना पाए। और यहाँ तक कि उस कोट की जेब में अपना एक फोटो रख देती है, ये लिखकर कि एक प्यारा सा नजराना मेरे चॉकलेट क्रीम सोल्जर के लिए। रैना ये लिखकर जो है उस कोट को रख देती है। अब वो ब्लेंडशेली वहां से चला जाता है, ब्लेंडशेली निकल जाता है दोस्तों। इसी बीच में जो मेजर सर्जियस हैं वो बड़ी खुशी-खुशी के साथ वापस आ रहे हैं, युद्ध से वापस आ रहे हैं, और खुशी है रैना से मिलने की, रैना से आज मिलना है। दोस्तों इसी बीच में लूका और निकोला एपिसोड आता है। जो निकोला है वो घर में, इनके घर में ये बोलकर ये आए थे लूका निकोला कि हम एंगेज्ड हैं, क्योंकि जो मेजर पेटकॉफ थे उनको मैरिड सर्वेंट्स की आवश्यकता थी, कपल्स की, तो जो मैरिड हों, लेकिन इन दोनों को नौकरी चाहिए थी, ये अनमैरिड थे, तो इन्होंने सोचा कि हम ये कह देंगे कि हमारी एंगेजमेंट हो चुकी है, तो ये बोलकर ये आए थे यहाँ पर। निकोला वास्तव में लूका को चाहने लगा था, लूका से प्यार करने लगा था, लूका से शादी करना चाहता था। लेकिन जो लूका है दोस्तों, लूका की अगर जो हम बात करें तो लूका तो निकोला को नहीं चाहती। लूका तो ये कहती कि मुझे तो मेरे सपनों का कोई राजकुमार आएगा और मैं उसके रानी बनूंगी, तो वो इस तरह से वो बात करती है। मतलब कि कहने का मतलब वो ये था कि मुझे तो एक रॉयल स्टेटस वाला बंदा मुझे लेने आएगा और मैं उसी के साथ शादी करूंगी, मैं एक नौकर के साथ तो सोच भी नहीं सकती, जबकि वो खुद नौकरानी है। अब इसी बीच में दोस्तों शायद लूका की जो ये सोच है ये पूरी होने वाली है। मेजर सर्जियस जो है जब घर में आता है तो जब वो गैलरी में से होकर गुजर रहा था, इसी बीच में उसकी टक्कर लूका से हो जाती है जो घर की नौकरानी है। लूका को देखकर सर्जियस जो है बहुत अपने होश खो बैठता है और वो उसको एक मौके में बदल देना चाहता है, और तभी वो लूका को अपने साथ घुड़साल में ले जाता है। और इसी बीच में दोनों जो हैं वो एक इंटीमेट वाली कंडीशन में पहुंचते हैं, और जब इन दोनों के बीच में ये दृश्य चल रहा होता है तो उसी बीच में लूका कुछ बात सर्जियस से कहती है। वो सर्जियस से ये कहती है, श्रीमान जैसा आप अपनी पत्नी के पीठ पीछे मेरे साथ कर रहे हैं ना, ऐसा ही वो किसी और के साथ कर रही है। ये बात जो है लूका कहती है किससे? सर्जियस से। अब सर्जियस आग बबूला हो जाता है, वो रैना के पास जाता है, रैना से क्रोधित हो जाता है, लेकिन रैना सर्जियस से कोई भी बात करने के लिए मना कर देती है। दोस्तों इसी बीच में एक नेक्स्ट एपिसोड इसमें आता है कि major Petkoff and Catherine episode, इनकी ह्यूमरस, ह्यूमरस बातें चल रही हैं, चलती हैं, और मेजर पेटकॉफ ये कहते हैं कि मेरे परिवार में मैं तो नहाता नहीं हूँ बिल्कुल भी, और मेरे जो वो थे, फादर थे, वो 300 साल, सॉरी पूरे 100 साल जीवित रहे थे और उन्होंने अपने 100 साल की उम्र में केवल और केवल एकमात्र बार स्नान किया था। वो ये बात करते हैं और इसके साथ साथ बहुत सारी एडवाइस वो कैथरीन को भी देते हैं। तो इस तरह से इनका जो ह्यूमरस एपिसोड है वो चलता रहता है। इसी बीच में ब्लंट शैली जो है वो कोट लौटाने के लिए वापस आता है, लेकिन ब्लंट शैली को ये नहीं पता था कि रैना ने कुछ उसके लिए रखा है, क्योंकि उसके मन में तो कोई फीलिंग्स ही नहीं थी, वो तो उसको एक स्कूल गर्ल समझता था। लेकिन अब जब वो वापस आता है तो रैना को वो कोट लौटाने के लिए तो कैथरीन के पास जाता है और उस जो फोटो था वो उसी में रखा हुआ था। रैना जो है जब उससे कहती है, सारी बातें पूछती है कि तुमने मेरा उपहार देखा, तो वो कहते हैं कौन सा उपहार, कैसा उपहार। तो फिर जब रैना अपने प्रेम का इजहार ब्लंट शैली के साथ करती है और ब्लंट शैली को बताती कि मैं कोई स्कूल गर्ल नहीं हूँ, मेरी उम्र जो है वो इस 18 से कहीं ज़्यादा है, वो 21 या 22 साल की लड़की थी जो रैना जो थी दोस्तों। तो वो इस बात को सोचकर जो है ब्लंट शैली भी रैना से प्यार करने लगता है। अब बात आती है कि जो सर्जियस है, सर्जियस कहता है कि रैना के साथ मैं शादी करूंगा। ब्लंट शैली, अब ब्लंट शैली भी आ चुका है, रैना चाहती कि ब्लंट शैली शादी करे। अब क्या होता है कि रैना मेजर पैटकॉफ से ब्लंट शैली की मुलाकात करा देती है और मेजर पैटकॉफ क्या करते हैं, सर्जियस को भी बुला लेते हैं और वो ये कहते हैं उन दोनों से कि मैं अपनी बेटी की शादी उससे करूंगा, मेरी कुछ शर्तें हैं, जो मेरी शर्तों पर खरा उतरेगा उससे मैं अपनी बेटी की शादी करूंगा। सबसे पहली बात वो ये कहते हैं, जो ये ब्लंट शैली है, ब्लंट शैली से मैं शादी इस वजह से नहीं कर सकता क्योंकि हमारे दुश्मन देश का है, यानी कि सर्ब का है, और सर्ब के किसी व्यक्ति से मेरी बेटी की शादी नहीं हो सकती। तभी ब्लंट शैली कहता है श्रीमान मैं एक प्रोफेशनल सोल्जर हूं। प्रोफेशनल सोल्जर मतलब जो व्यक्ति पैसों के लिए लड़ता है, केवल मतलब अपने या फिर इंटरेस्ट के लिए लड़ता है, ऐसा व्यक्ति होता है प्रोफेशनल सोल्जर। उसको ये नहीं कि अपने देश के लिए ही लड़े। तो वो कहता है मैं तो एक प्रोफेशनल सोल्जर हूं और मैं सर्ब का नहीं स्विट्जरलैंड का रहने वाला हूं। अब यहां पर यह बात तो बिल्कुल क्लियर हो जाती है। अब मेजर पैटकॉफ कहते हैं ठीक है, अब तुम्हें चांस दिया जाएगा। अब दूसरी बात वो ये कहते हैं तुम दोनों में जो सबसे ज्यादा बहादुर होगा मैं उससे शा-, शादी कराऊंगा रैना की। अब दोनों के दोनों लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन रैना कहती है कैंडिडा की तरह ही, जैसे कैंडिडा ने बोला था मेरे लिए मत लड़ो, मैं कोई चीज नहीं हूं, रैना भी ये कहती है कि मैं कोई कोई ऑब्जेक्ट नहीं हूं, मेरे लिए लड़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये बात भी खत्म हो जाती है। अब थर्ड एंड फाइनल बात आती है दोस्तों, वो ये आती है कि जो मेजर पैटकॉफ हैं वो ये कहते हैं मैं अपनी बेटी की शादी उससे करूंगा, तुम दोनों में जो सबसे ज्यादा अमीर होगा। अब अमीर की बात आती है तो ब्लंट शैली तो इतना अमीर नहीं था ऐसा लगता है, ठीक है, लेकिन और सर्जियस को भी यही बात लगती है कि अब तो रैना की मुझसे शादी होना निश्चित है क्योंकि मैं ही अमीर हूं। लेकिन जो ब्लंट शैली है अब अपनी अमीरी का खुलासा करता है और वो ये बताता है कि श्रीमान मेरे स्विट्जरलैंड में कई प-, 5 सितारा होटल हैं और उनका मैं मालिक हूं और स्विट्जरलैंड का सबसे रिचेस्ट मैन मैं ही हूं। अब जब ये बात पता चलती है मेजर पैटकॉफ को तो वो बड़े खुश हो जाते हैं और वो खुशी-खुशी से ब्लंट शैली के साथ अपनी बेटी कैंडिडा की, सॉरी, अपनी बेटी रैना की शादी करने के लिए वो तैयार हो जाते हैं।
अब बेचारा सर्जियस क्या करे, सर्जियस तो अकेला रह गया। तो इसी बीच में सर्जियस जो है लूका को प्रपोज कर देता है, और लूका तो चाहती थी कि कोई राजा उसके लिए आए, तो सर्जियस और लूका आपस में मिल जाते हैं, लेकिन बेचारा रह गया निकोला। अब निकोला का क्या होगा, तो तभी जो ये है ब्लेंड शैली, वो निकोला से के लिए ये कहता है कि मैंने जो बुल्गारिया में सबसे ज्यादा वर्दिएस्ट मैन देखा वो कौन था, वो निकोला था। The worthiest man I have ever seen in Bulgaria. तो उसको वो कहता है कि अगर जो वो स्विस भाषा को सीख ले तो मैं उसको अपने एक सितारा होटल का मैनेजर नियुक्त कर दूंगा। तो दोस्तों इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ये प्ले भी एंड हो जाता है। तो ये थी कहानी आर्म्स एंड द मैन की शॉर्ट में। दोस्तों कैंडिडा और आर्म्स एंड द मैन की कहानी बताने के पीछे पर्पस क्या था? पर्पस ये था कि मैंने देखा है अक्सर कि एग्जाम में इन दो प्लेस से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो इनको बताना बहुत ज़रूरी था आपको, तो इस वजह से मैंने आपको ये बताया। आगे बढ़ते हैं। जस्ट इसके बाद दोस्तों हम आते हैं विलियम बटलर यीट्स यानी कि डब्ल्यू बी यीट्स पर।
दोस्तों ये फेमस वर्क्स हैं डब्ल्यू बी येट्स के जो एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। और इसके अलावा इसमें एक और है लेडा एंड स्वान, ये अक्सर एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं। तो ये है land of heart's desire, the countess Kathleen, the shadowy waters, lake isle of Innisfree, the tower, Byzantium, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है एग्जाम में Byzantium, lake isle of Innisfree के बारे में पूछा जाता है दोस्तों। और लेक आइल ऑफ इनिस्फ्री जो ये है लेक आइल ऑफ इनिस्फ्री, इसके बारे में, और द टावर भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है। लेक आइल ऑफ इनिस्फ्री में जैसे कि ये इनिस्फ्री एक स्लाइगो आयरलैंड का प्लेस है और पूरा शांति वाला स्थान है, वहां पर ये जाना चाहता है, तभी तो ये कहता है I will go, I will arise and go, go now to Innisfree and a small cabin build there of clay and wattles made, कि मैं जागूंगा और चला जाऊंगा कहाँ, इनिस्फ्री चला जाऊंगा और एक छोटी सी झोपड़ी मैं वहां पर बनाऊंगा। दोस्तों ये क्वेश्चन भी अक्सर एग्जाम में देखा गया है कि why does poet want to go to Innisfree या फिर Yeats want to go to Innisfree. So आपका आंसर सिंपली ये होगा because he was fed up with the busy life of London. जो लंदन का एक व्यस्त जीवन था उससे ये तंग आ गया था और उससे तंग आकर कहाँ जाना चाहता था, इनिस्फ्री जाना चाहता था। आपको इतना याद रखना है, इतना तैयार करना है। इसके बाद हम नेक्स्ट राइटर की तरफ अप्रोच करते हैं। नेक्स्ट हमारे आते हैं John Galsworthy, the silver box, strife, the skin game, the man of property, justice, one of the most important works by John Galsworthy, the Forsyte saga, ये अक्सर पूछा जाता है दोस्तों, the Forsyte saga, the country house, the dark flower, maid in waiting, और लॉयल्टीज। दोस्तों ये वर्क्स हैं, इनको आप अच्छी तरह देखें एक बार, जो वर्क्स के नेम्स हैं, ठीक है ना, एक बार इनको अच्छी तरह देखें। Whether if you want to take screenshot you can. So the Silver Box, Strife, the Skin Game, the Man of Property, Justice, the Forsyte Saga, the Country House, the Dark Flower, Maid in Waiting and Loyalties. These are some specific works that can be asked in your examination. So you just have to prepare all these important works of John Galsworthy. तो इनको आप अच्छी तरह से तैयार करेंगे इन वर्क्स को जॉन गाल्सवर्दी के। So we'll start from the Silver Box and up to the Loyalties. You just have to prepare all these. इसके बाद दोस्तों हम आते हैं रुडयार्ड किपलिंग पर। दोस्तों रुडयार्ड किपलिंग का नाम लेते ही आपकी जुबां पर मोगली आ जाता होगा। जंगल जंगल बात चली है पता चला है, चड्डी पहन के फूल खिला है। तो वही उस पर ही आधारित ये वर्क वो प्रोग्राम था जिसका नाम था द जंगल बुक, मोगली के रूप में। तो दोस्तों ये जो द जंगल बुक वर्क है इनका अक्सर यही पूछा जाता है और ध्यान रखना रुडयार्ड किपलिंग का ये वर्क है the Jungle Book. The Jungle Book is by Rudyard Kipling और बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है एग्जाम में। Kim, the Seven Seas, the Five Nations, Debits and Credits, ये वर्क्स हैं the Jungle Book, Kim, the Seven Seas, the Five Nations, Debit and Credits. और इसमें भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों वो यही है, द जंगल बुक किसका वर्क है? Your answer will be Rudyard Kipling. किसका वर्क है दोस्तों? ये रुडयार्ड किपलिंग का वर्क है। आई होप कि ये समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे एच जी वेल्स की। और एच जी वेल्स की बात करें और बात टाइम मशीन की ना हो, इम्पॉर्ट, ये इम्पॉसिबल है। H G Wells, H G Wells का सबसे मोस्ट प्रोमिनेंट वर्क माना जाता है द टाइम मशीन।
Science fiction की कैटेगरी में आता है the time machine by H G Wells. इसके बाद the history of mister Polly, the invisible man, ये बहुत इंपॉर्टेंट है द इनविजिबल मैन, तो ये भी पूछ लिया जाता है। एक तो ये इनका द टाइम मशीन और एक invisible man. The first man in the moon, the flood of the gods. So these are some specific words: the time machine, the history of Mister Polly, the invisible man, the first man in the moon, the flood of the gods. So these are some special works by H G Wells. ठीक है ना, ये एच जी वेल्स के फेमस वर्क्स हैं दोस्तों, इनको आपको तैयार करना है। आई होप कि ये समझ में आ गया होगा। जोसेफ कॉनराड, जोसेफ कॉनराड की बात करें दोस्तों तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क्स जो इनका है वो है हार्ट ऑफ डार्कनेस। पूछा जाता है एग्जाम में हार्ट ऑफ डार्कनेस किसका वर्क है? जो हार्ट ऑफ डार्कनेस है किसका है? जोसेफ कॉनराड का वर्क है ये हार्ट ऑफ डार्कनेस। और इसके साथ साथ the secret agent, this is also one of the important works by Joseph Conrad. और Typhoon, the outcast of the island, an outcast of the island. तो इनको आपको तैयार करना है जोसेफ कॉनराड के the heart of darkness, the secret agent, typhoon and outcast of the islands, यही पूछे जाते हैं और इनमें भी सबसे ज़्यादा पूछा जाता है हार्ट ऑफ डार्कनेस, ये पूछा जाता है।
इसके बाद दोस्तों हम आ जाते हैं टी एस इलियट पर, यानी कि थॉमस स्टीन इलियट की बात हम करते हैं। T S Eliot, T S Eliot की बात करें तो दोस्तों बात हम करेंगे किसकी, द वेस्टलैंड। मोस्ट इंपॉर्टेंट है द वेस्टलैंड। दोस्तों ये जो वेस्टलैंड है, वेस्टलैंड के बारे में ये भी समझना कि एक क्वेश्चन ये भी आ जाता है इसमें कि किस पोएम में टी एस इलियट ने सभी लोगों को स्पिरिचुअली डेड करार दिया है। तो your answer will be Wasteland, आपका आंसर होगा वेस्टलैंड, क्योंकि टी एस इलियट क्या कहते हैं कि हम सभी लोग मृतक हैं, हम सभी लोग मरे हुए हैं। मरे हुए, मरे हुए क्यों हैं? क्योंकि हम अपने ईमान को मार चुके हैं, हमारी जो इमोशंस हैं वो मर चुके हैं और हम बुरे स्वभाव वाले हो चुके हैं, कहीं ना कहीं बुराइयों को अपने अंदर लिए हुए हैं और बुराइयों के लेने के कारण ही जो हमारा स्पिरिचुअलाइजेशन है, जो हमारी आध्यात्मिकता है, वो कहीं दूर जा चुकी है। तो दोस्तों वही है the land of the dead people, that is called the west wasteland, इसको वेस्टलैंड कहा गया है। तो one of the most important poems by T S Eliot. इसके बाद proof wrong, love song, sorry, ये पोएम है लव सॉन्ग ऑफ, दोबारा लिख देता हूं, love song of J L Prufrock, one of the most important poems again, love song of J L Prufrock. T S Eliot की ये पोएम है love song of J L Prufrock, जिसमें प्रूफरॉक जो कि बुजुर्ग व्यक-, बुजुर्ग व्यक्ति है उसको एक यंग गर्ल प्रोस्टिट्यूट से प्यार हो जाता है और उससे वो कहीं ना कहीं सेक्सुअली इंटीमेट होना चाहता है, लेकिन उसके मन में बहुत सारे ख्याल आते हैं। वही सिचुएशन हेमलेट वाली टू बी और नॉट टू बी वाली कंडीशन आती है कि करूं या ना करूं, जाऊं मैं वहां या ना जाऊं, वो सिचुएशन उसके दिमाग में घूमती है। तभी तो वो कहता है let us go then you and I when the evening spread out against the sky, let's etherised upon a table like a patient. वो यहाँ पर जो है इस कसमकस में रहता है कि वो प्रेम करे या ना करे। दोस्तों इससे एक अक्सर एक कंफ्यूजिंग लाइन ये आती है इस पोएम से, I am not Prince Hamlet nor mean to be, I am an attendant lord. श्रीमान मैं राजकुमार हैमलेट नहीं हूं और मैं राजकुमार हैमलेट बन भी नहीं सकता, मैं तो एक छोटा सा अनुयायी हूं। ये बात कौन कहता है? ये बात कहता है यहां पर प्रूफरॉक। क्यों कहता है दोस्तों? क्योंकि वो अपनी प्रेमिका को प्रपोज करना चाहता है लेकिन वो कर नहीं पाता।
क्यों नहीं कर पाता? उसको लगता है कि मैं कमजोर हो चुका हूं, वक्त ने मुझे कमजोर कर दिया है। अब अगर जो मैं उसको प्रपोज करूंगा तो कहीं वो ये ना कहने लगे कि देखो तो सही इसके हाथ पैर कहाँ जा रहे हैं, कितना कमजोर ये हो चुका है। वो उसको लगता है कि उसकी सहेलियां भी मेरा मजाक बनाएंगी। लेकिन एक पल फिर ख्याल आता है, फिर आशावादी ख्याल आता है, वो कहता है no, I will change the days and ways of my life, मैं अपनी जिंदगी के तौर तरीके बदल देता हूँ। Shall I part my hair behind, मैंने सुना है कि जो लड़कियां हैं उनको वो लड़के पसंद आते हैं जो बाल पीछे की तरफ काटते हैं, तो क्या मैं भी अपने बाल पीछे की तरफ काटूं? और फिर वो कहता है do I dare eat an peach. हद तो यहां पर हो जाती है दोस्तों। वो ये कहता है कि क्या मैं आड़ू खाने की हिम्मत दिखा दूं? फ्ल-, जो ट्राउजर को रोल्ड करने की बात थी वो सही थी, चलो बाल पीछे काटने की बात थी वो भी मान ली। वो कहता है कि मैं आड़ू खाकर दिखा दूं, क्योंकि वो आड़ू भी नहीं खा सकता था, इतना कमजोर था और चला था इश्क लड़ाने। तो लेकिन कहते हैं ना कि इमोशंस पर कंट्रोल कर पाना बहुत कठिन होता है, लव इज ब्लाइंड। तो यहां पर प्रूफरॉक को भी उसी कंडीशन में यहां पर दिखाया गया है कि बुढ़ापे में उसको प्यार हो जाता है और वो अपने कॉन्फ्लिक्ट में रहता है कि करूं या ना करूं वाली सिचुएशन में वो रहता है कि फॉर द प्रपोजल। तो अब उसके बाद लास्ट में वही ख्याल आते हैं कि वो कहता है कि I will wear the white flannel trouser roll, flannel trouser sorry. वो कहता है कि मैं तो चौड़ी धार वाला जो सफ़ेद पजामा आता है वही पहनूंगा और एक छड़ी ले लूंगा, समुद्र के तट के किनारे टहलूंगा। लेकिन वो कहता है I have heard of mermaids, मैंने सुना है मेरमेड्स के बारे में कि वो बहुत अच्छा गाती हैं, क्या वो मेरे लिए गाएंगी? जलपरियों की वो बात कर रहा है। तो कहने का मतलब किसी के ईमान को आप बदल नहीं सकते, उसकी फीलिंग को बदल नहीं सकते, जो जैसा है वो वैसा ही रहेगा। तो उसने सोचा अपने आप को बदलने का, लेकिन वो जो महत्वाकांक्षाएं होती हैं ना जीवन की, वो हमें डुबो देती हैं, उस तरफ ले जाती हैं। तो दोस्तों यही कहानी है love song of J L Prufrock में। अक्सर ये पूछा जाता है कि प्रूफरॉक किस कहानी का किरदार है, तो आपका आंसर होगा लव सॉन्ग का। और ये भी पूछ लिया जाता है love song of J L Prufrock का हीरो कौन है, प्रूफरॉक है। और ये भी पूछ लिया जाता है कि लव सॉन्ग किसके द्वारा लिखी गई है, टी एस इलियट के द्वारा पूछ ली-, लिखी गई है। और ये भी पूछ लिया जाता है कि कैसी पोएम है, ड्रामेटिक मोनोलॉग है। कैसी है? ड्रामेटिक मोनोलॉग है। आगे बढ़ते हैं। The Hollow Man, Murder in Cathedral, the Family Reunion, बहुत अच्छा वर्क है ये, यही फेमस वर्क है इनके। The Wasteland, Love Song of J L Prufrock, the Hollow Man, Murder in Cathedral and the Family Reunion. In works को आपको अच्छी तरह देखते हुए जाना है दोस्तों। टी एस इलियट के जो ये फेमस वर्क्स हैं इनको आपको अच्छी तरह तैयार करना है।
इसके बाद हम आ जाते हैं वर्जीनिया वुल्फ पर। वर्जीनिया वुल्फ, वर्जीनिया वुल्फ का अक्सर ये वर्क पूछा जाता है मिसेस डॉलोवे। मिसेस डैलोवे किसका वर्क है? Your answer will be Virginia Woolf. आपका आंसर क्या होगा? वर्जीनिया वुल्फ का वर्क है मिसेस डैलोवे। इसके बाद Roger Fry, to the lighthouse और जैकॉब्स रूम। इनको आप याद रखिए कौन-कौन से हैं वर्जीनिया वुल्फ के जो स्पेसिफिक वर्क्स हैं दोस्तों, उनकी अगर जो हम बात करें तो उसमें मिसेस डॉलोवे आता है, रोजर फ्राई आता है और टू द लाइट हाउस आता है और जैकॉब्स रूम। ये फेमस वर्क्स हमें देखने को मिलते हैं किसके? वर्जीनिया वुल्फ के। तो आई होप कि ये भी आपके समझ में आ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आपकी बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत स्पेसिफिक ये सीरीज चल रही है जो राइटर और वर्क्स को लेकर चल रही है, और मैं ये कहता हूं कि आप दो तीन बार वीडियो को इनको ध्यान से सुन लेना, दिमाग में सारे बैठ जाएंगे और आपको फिर एग्जाम में परेशानी नहीं होने की। और मैं तो कहता हूं याद करने की भी जरूरत नहीं होने की, क्योंकि वीडियो को आप देखेंगे, उसके बाद आप नोट डाउन करेंगे, लिखेंगे, एक बार पढ़ेंगे तो अच्छी तरह से तैयार हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं ई एम फॉर्स्टर की। E M Forster, E M Forster की बात करते हैं तो ई एम फॉर्स्टर की बात करें दोस्तों तो सबसे इंपॉर्टेंट वर्क इनका आता है a passage to India. A passage to India, very very most important work, very very most important novel, a passage to India by E M Forster. इसके बाद द हिल ऑफ देवी, इसके बाद where angels fear to tread, The longest journey, the eternal movement, moment. इनको आपको दिमाग में बिठाना है, स्पेशली पैसेज टू इंडिया को। E M Forster, a passage to India, the hill of Devi, where angels fear to tread and the longest journey. इनको आपको अच्छी तरह से बिल्कुल तैयार कर लेना है दोस्तों, कहीं भी कोई डाउट वाली बात नहीं रहनी चाहिए, इनको आप अच्छी तरह से तैयार करेंगे। और दोस्तों, अ, अभी हाँ एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि अभी मुझसे किसी ने ये पूछा था कि सर ये जो अ पैसेज टू इंडिया है ये तो ई एम फॉरेस्टर का वर्क है और आपने नीरज चौधरी का ये वर्क बताया। तो दोस्तों मैं ये बताना चाहता हूँ कि दोनों का ही वर्क है अ पैसेज टू इंडिया। ये नीरज चौधरी ने भी लिखा है पैसेज टू इंडिया और इसके साथ-साथ ये ई एम फॉरेस्टर ने भी लिखा है अ पैसेज टू इंडिया। तो लेकिन दोनों एक साथ नहीं मिलेंगे आपको ऑप्शन में, ठीक है ना, या तो ई एम फॉरेस्टर होगा या नीरज चौधरी होगा। अगर जो होता है इन केस ऐसा दोनों का होता है तो फर्स्ट प्रायोरिटी आप ई एम फॉरेस्टर को देंगे क्योंकि इनका वर्क मोर फेमस है then that of Nirad Chaudhuri. तो a passage to India, the hill of Devi, where angels fear to tread, the longest journey, the eternal moment, ये आपके हो गए। आगे बढ़ते हैं। जेम्स जॉयसी, जेम्स जॉयस की बात करते हैं। Ulysses, portrait of the artist as a young man, portrait of the artist as a young man और Dubliners. These are famous works by James Joyce. Ulysses, Portrait of the Artist as a Young Man और डबलिनर। और दोस्तों यूलिसिस की बात करें तो टेनिसन का भी एक वर्क आता है यूलिसिस, ठीक है ना। टेनिसन की जो पोएम है यूलिसिस वहां पर, और यहाँ पर जेम्स जॉयस का भी वर्क है यूलिसिस, दोनों का ही वर्क है। और इनकेस यहाँ भी वही सिचुएशन होती है तो आप पहले टेनिसन को प्रेफरेंस देंगे। अगर तो दोनों आ जाए, दोनों आएंगे नहीं क्योंकि इतना डाउटफुल पेपर नहीं बनाने वाला कोई।
इसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे डी एच लॉरेंस की। D H Lawrence, D H Lawrence की बात करें तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट इनका वर्क आता है सन्स एंड लवर्स। इसके बाद वुमेन इन लव, ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, women in love, this is by D H Lawrence. The rainbow, the white peacock और कैंगरू। तो ये आपके हो गए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इनको आप देख लीजिए, sons and lovers, women in love, ये दो तो मोस्ट स्पेसिफिक है, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। जिन पर मैं इंपॉर्टेंट लगाता हूं दोस्तों, उनको आपको विशेष रूप से देखना है क्योंकि वो आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा जरूरी है, उनको आप अच्छी तरह से तैयार करेंगे। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं एल्डस हक्सले की। एल्डस हक्सले की बात करते हैं और एल्डस हक्सले में अगर जो हम यहाँ पर देखें तो the defeat of youth most important work है इनका, द डिफीट ऑफ यूथ। इसके बाद the burning wheel, I less in Gaza, इतने ही याद रखने आपको, the defeat of youth, the burning wheel, I less in Gaza, these are some important works by Aldous Huxley. और इनका एक वर्क दोस्तों वो भी आता है सेलेक्टेड स्नोबेरीज, उसको भी आप याद रख लेना, selected snowberries by Aldous Huxley. इसके बाद George Orwell, the animal farm, Burmese day, Burmese Days. These are famous works of George Orwell. Oscar Wilde. इनका सबसे ज्यादा फेमस वर्क है दोस्तों the Canterville Ghost, most important work है इनका ये। An Ideal Husband, The Happy Prince बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड द अदर टेल्स। तो ये आपको तैयार करने हैं the Canterville Ghost, An Ideal Husband, Happy Prince and Other Tales. इनको आप याद रखेंगे दोस्तों। These are some important works by Oscar Wilde. तो दोस्तों ये आपके तैयार हो गए होंगे। अब आपको तैयारी किस तरह से करनी है, जैसे मैं आपको बता रहा हूं कि आपको जो भी कराया जाता है आप उस वीडियो को अच्छी तरह से सुने, अच्छी तरह से सुने और सुनने के बाद उसको पॉइंट नोट करें, ठीक है ना। और सुनते के साथ साथ मतलब पॉइंट नोट करते चलें और फिर बाद में एक बार उसको पढ़ लें। तो मैं कहता हूं कि आपके बहुत अच्छी तरह से ये तैयार हो जाएंगे। अगर जो आप इस तरह से करेंगे तो आपको बहुत अच्छी तरह से तैयार हो जाएंगे, कोई कंफ्यूजन जरा सा भी नहीं रहेगा। और दोस्तों इसी तरह से आप तैयारी करते चलें। इसके बाद मैं आपके अवार्ड्स एंड अचीवमेंट्स भी कराऊंगा, कैरेक्टर्स भी कराऊंगा अभी आपको। तो पूरी तरह से हम लगे हुए हैं, बस आप भी उसी मेहनत के साथ लगे रहिए, अपनी जो मेहनत है उसको बिल्कुल अच्छी तरह से करते रहिए, तभी आप जो है अपने टारगेट को अचीव कर पाएंगे। Thank you very much, yours Dr.SGoswami. दोस्तों क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना और कमेंट बॉक्स में रेस्पॉन्स देकर जरूर बताना। Thank you very much.